हेलो दोस्तों, नमः शिवाय। दोस्तों, गंगा सप्तमी आने वाली है। 2024 में जो गंगा सप्तमी पड़ रही है वो पड़ रही है 14 मई मंगलवार की। तो सर्वप्रथम तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई। दोस्तों, इस दिन का मैं महत्व बताने जा रही हूँ कि गंगा सप्तमी का क्या महत्व है। मानताओं के आधार पर गंगा सप्तमी यानी गंगा जयंती के रूप में माना जाता है। जो सप्तमी के दिन है माँ का उद्भव हुआ था, यानी उनकी उत्पत्ति हुई थी। तो गंगा जयंती के दिन जो है माँ गंगा का पूजन व गंगा स्नान करने से पापों का नाश होता है और यश व सम्मान में वृद्धि होती है। इसके अलावा कुंडली में अगर मंगल दोष से पीड़ित व्यक्ति है तो उनको गंगा मैया के पूजन से विशेष लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि इस बार मंगलवार की पड़ रही है जयंती। ऐसे में मंगल दोष से ग्रसित लोगों के लिए इस दिन का महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। इस दिन दान पुण्य भी करें और पूजन के बाद ज़रूरतमंदों को भी दान करें, इससे जीवन के कष्ट दूर होते हैं। अब पूजा कैसे करें गंगा सप्तमी पर, क्योंकि माँ का जन्म दिवस के रूप में है, उद्भव के रूप में है। तो अगर आप गंगा स्थल पर जा सकते हैं जहाँ पर माँ माँ गंगा सैदिष्ट रूप में विराजमान है, जैसे इलाहाबाद है, काशी है, मंदाकिनी माँ है, तो वहाँ जाकर पूजा करते हैं तो ज़्यादा फल की प्राप्ति होती है, आप सभी को पता है। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर नहीं जा पा रहे हैं तो घर पर ही आप एक बाल्टी में, तसले में जल भरें, उसमें गंगा जल की बूंदें डालें और और जल की बूंदें डालने के बाद आपको क्या करना है, माँ का विधिवत पूजा करना है। अगर आपको गंगा जी की फ़ोटो है तो उनको भी रख सकते हैं, अगर नहीं है तो महादेव की फ़ोटो माँ पार्वती के साथ कोई है उनको भी रख सकते हैं। माँ को फूलों का हार पहनाएं और जो गंगा जल आपने तैयार किया है उसमें आप जो है इत्र है, पुष्प है, प्रसाद है, अक्षत है, दक्षिणा माँ को अर्पण करें। भाव की पूजा होती है, आप जितने भाव के साथ पूजा करेंगे उतना ही आपको फल माँ गंगा का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा और साथ में महादेव और माँ पार्वती का भी आशीर्वाद बना रहेगा, क्योंकि माँ पार्वती भी माँ गंगा की बहन बताई जाती हैं। और इस दिन जो है श्री गंगा सहस्त्र नाम के स्रोत का पाठ करें। बाजार में पुस्तक मिल जाएगी आपको, इस पुस्तक का नाम है श्री गंगा सहस्त्र नाम स्तोत्रम। इसका पाठ करें। एक मंत्र का जाप कर सकते हैं, हर हर गंगे हर हर गंगे, साथ में ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का भी जाप कर सकते हैं, इससे भी माँ गंगा का आशीर्वाद आपको मिलेगा। और एक मंत्र और बताया गया है, ओम नमो भगवती हिली हिली मिली मिली गंगे माँ पाव्य पाव्य स्वाहा मंत्र। इस मंत्र का जाप आप रुद्राक्ष की माला से कर सकते हैं। इस तरह आप माँ की पूजा करें, माँ को सफ़ेद मिष्टान चढ़ाएं, गेंदे के फूल, लाल गुलाब के फूल माँ को अति प्रिय हैं, वो भी आप अर्पण कर सकते हैं। अपने आधार पर आप जैसे पूजा करें वैसे पूजा करें। रात्रि में आप जो है दीपदान करें, बहते हुए पत्ते पर आ, मतलब पान का पत्ता ले लें, बरगद का ले लें, पीपल का ले लें, उस पर आपको मतलब दीप जलाकर आपको दीपदान करना चाहिए।
इसके ऊपर अनेक कहानियाँ बताई गई हैं गंगा सप्तमी के ऊपर। सर्वप्रथम तो मैंने बताया कि आपको उद्भव यानी इनका जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। पुराणों के अनुसार पर गंगा मैया भगवान विष्णु के अंगूठे से निकली हैं, ऐसा कहा जाता है। वे राजा सगर के साठ हज़ार पुत्रों की अस्थियों का उद्धार करने के लिए धरती पर अवतरित हुई थी। राजा सगर के वंशज भागीरथ कठोर तप के बाद उन्हें धरती पर लेकर आए थे। इस कारण माँ गंगा को भागीरथी भी कहा जाता है, क्योंकि भागीरथ ने तपस्या की थी। तब जाकर माँ गंगा जो है भगवान शिव की जटाओं में आई थी। लेकिन ये दिन जो था उद्भव का दिन था। माँ जो है इस दिन उनके जन्म दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। गंगा के स्पर्श से सगर के साठ हज़ार पुत्रों का उद्धार हुआ था, ऐसा भी कहा जाता है। अनेक कथाएं हैं। एक कथा ये भी आती कि भगवान विष्णु के पैर के पसीनों की बूंदों से गंगा का जन्म हुआ था। इस कथा के अनुसार जब भगवान शिव ने नारद मुनि, ब्रह्मदेव और भगवान विष्णु के समक्ष एक गाना गाया तो उस संगीत के प्रभाव से भगवान विष्णु के पसीना बहकर निकलने लगा, जिससे ब्रह्मा जी ने उसे अपने कमंडल में भर लिया। इसी कमंडल से के जल से माँ गंगा का जन्म हुआ। वहीं एक अन्य कथा एक और आती है कि एक बार गंगा जी तीव्र गति से बह रही थी, उसी समय ऋषि जहू भगवान के ध्यान में लीन थे। उनका कमंडल और अन्य सामान भी वहीं रखा हुआ था। जिस समय गंगा जी जहू ऋषि के पास से गुजरी तो उनका कमंडल अन्य सामान भी उनके साथ बह गया। जब जहू ऋषि की आंखें खुली तो अपना सामान देखकर उनको अपना सामान नहीं दिखा तो वो क्रोधित हो गए। तो उनका क्रोध इतना ज़्यादा था कि अपने गुस्से में वे पूरी गंगा को पी गए। जिसके बाद भागीरथ ने ऋषि जिसके बाद भागीरथ ऋषि ने जहू ऋषि से आग्रह किया कि वे गंगा को मुक्त कर दें। जहू ऋषि ने भागीरथ ऋषि को आग्रह स्वीकार कर लिया और गंगा को अपने कान से निकाला। और जिस दिन ये घटना घटी उस दिन गंगा सप्तमी का दिन था। दोस्तों, कथाएं अनेक हैं इनके जन्म दिवस के रूप में। जो मुख्य मुख्य मुझे समझ में आई वो कथाएं मैंने आपके साथ शेयर करी। और इस दिन जो है माँ की विधिवत पूजा करें, अर्चना करें। जिनकी शादी में दिक्कतें आ रही हैं उनको भी गंगा स्नान करना चाहिए। अब ये कोई ज़रूरी नहीं है आप गंगा तट पर जाकर स्नान करें, घर पर ही एक लोटे में जल भरकर आप माँ गंगा मानकर उनकी पूजा कर सकते हैं, गंगा जल डालकर। जिनकी शादी नहीं हो रही है, हल्दी चढ़ाए माँ को, अक्षत चढ़ाए, कुछ मिष्टान चढ़ाए, नैवेद्य चढ़ाए, उनके कोई भी मंत्र का जाप करें। महादेव और माँ पार्वती का भी अभिषेक करें, इस दिन पूजा करें विधिवत, यानी अपनी शादी की मनोकामनाएं बोलें, उनका गठबंधन करें माँ पार्वती और भगवान शिव का मोली बांध कर, तो इससे जल्दी शादी के योग बनते हैं। काला तिल है, कच्चे दूध से भगवान शिव का अभिषेक करें, इससे भी महादेव प्रसन्न होते हैं और मनचाहा शादी का वरदान देते हैं। और माँ पार्वती को सुहाग की सामग्री अर्पण करें। और दोस्तों अनेक मत हैं, ये भी कहा जाता है कच्चा दूध माँ गंगा को अर्पण करने से माँ का आशीर्वाद मिलता है और माँ की अंत में आरती करें। जो भी आता है कथा सुनने से भी अनंत गुना फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों गंगा सप्तमी को अच्छी तरह आप इस उत्सव को अच्छी तरह मनाएं, घर में दीपदान करें और इस दिन जो है किसी के लिए निंदा है, चुगली है, द्वेष ना रखें, किसी की बुराई ना करें, सात्विक भोजन करें अगर व्रत रख रहे हैं तो। परंतु दान का बहुत महत्व बताया गया है। आप प्रातःकाल स्नान करके सूर्य भगवान को अर्घ देने के बाद महादेव के मंदिर जाएं, भगवान शिव का अभिषेक करें और जो भी दान कर सकते हैं अपनी जेब के अकॉर्डिंग आप करें, आपको अनंत गुना फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, मुझे जो कथाएं माँ के बारे में पता लगी वो मैंने आपको शेयर करी। आप शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं, शिव सहस्त्रनाम का पाठ भी कर सकते हैं, क्योंकि माँ गंगा का संबंध कहीं ना कहीं शिव से है ही, क्योंकि उनकी जटाओं में थी माँ गंगा। और दोस्तों, यहाँ पर कहीं कहीं भ्रम आता है कि माँ गंगा गंगा दशहरा वाले दिन धरती पर आई हैं या ganga saptmi वाले दिन आई हैं। तो दोस्तों, इसका मत यह है कि गंगा दशहरा वाले दिन तो माँ धरती पर अवतरित हो गई थी, लेकिन शुरुआत जो थी, माँ की उत्पत्ति जो थी, वो ganga saptmi से हो गई थी। तो ganga saptmi पर तो उनका जन्म दिवस है, बाद में ये खंड खंड रूपों में, थोड़े थोड़े रूपों में धरती पर आई और पूर्णतः गंगा दशहरा वाले दिन तो पूर्णतः धरती पर आ गई थी। तो इस पर आप संशय ना करें, पूर्णतः लोग भ्रमित होते क्योंकि माँ गंगा का वेग तो कोई सह नहीं सकता, वो धरती पर थोड़े थोड़े रूप में आई है, इसीलिए इसको मतलब बताया गया है। तो दोस्तों, आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। पसंद आए तो लाइक करें, दूसरों को शेयर करें और कमेंट में नमः शिवाय जरूर लिखें। माँ गंगा का दिन है तो माँ गंगा की जय हो जरूर लिखें। बहुत बहुत धन्यवाद।